हेलो दोस्तों, मैं उमेश कुमार, आप देख रहे हैं IC news YouTube channel. दोस्तों, आज की वीडियो में जानेंगे किस तरह से आप jio का sim एक्टिवेट कर पाएंगे अपने Jio Pos Plus से। तो जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि नया नियम आ चुका है और नया वर्जन भी अपडेट हो चुका है। आपने अभी तक Jio Pos Plus का नया वर्जन अपडेट नहीं किया है तो इसे कैसे अपडेट करना है उसका वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वीडियो को आप देख लेंगे। और इस वीडियो में आपको शुरू से अंत तक देखना है, आपको नया sim एक्टिवेट कैसे करना है, नया नियम आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और नए नए अपडेट पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबा लें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले जियो पॉस को लॉगिन कर लेंगे, उसके बाद थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे, jio डिजिटल केवाईसी पे क्लिक करेंगे, मोबिलिटी सेलेक्ट करके डन पे क्लिक कर देंगे। अब देखिए डिजिटल केवाईसी नॉन आधार पे क्लिक करेंगे, सिलेक्ट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे और आधार Card सिलेक्ट करेंगे क्योंकि आधार Card से sim एक्टिवेट करने जा रहे हैं। डॉक्यूमेंट नंबर पे आधार नंबर यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब देखिए कैप्चर फ्रंट व्यू, यहाँ पर आपको आधार Card का फ्रंट साइड का आपको फ़ोटो ले लेना है। यूज दिस फोटो पर क्लिक करेंगे। उसके बाद कैप्चर बैक व्यू, यहाँ पर क्लिक करके आधार Card का बैक साइड को हम फोटो कैप्चर करेंगे। यूज दिस फोटो पे क्लिक कर देंगे। अब देखिए नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब कस्टमर का फ़ोटो यहाँ पर आपको कैप्चर करना है।
तो कस्टमर का फ़ोटो दोस्तों आपको वाइट बैकग्राउंड में लेना है, क्योंकि यही आपका नया अपडेट देखने को मिल रहा है कि आप कस्टमर का फ़ोटो है सो नया यानी कि वाइट बैकग्राउंड में आपको लेना है। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे, जैसे ही कैप्चर हो जाता है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब देखिए कैप्चर एजेंट फ़ोटो, यानी कि एजेंट का फ़ोटो आपको कैप्चर करना है, यानी कि दुकानदार का फ़ोटो आपको कैप्चर करना है। अब नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर कस्टमर का डिटेल यहाँ पर भरना है। कस्टमर का डिटेल जो कस्टमर का आधार Card है उसी से आपको भर देना है पूरा। कस्टमर का नाम, कस्टमर का डेट ऑफ बर्थ। अगर आधार Card में आपको पूरा डेट ऑफ बर्थ नहीं रहेगा तो आपको महीना में वन चुनना है और डे, डे में वन चुनना है, और ईस्वी में ईस्वी जो रहता है आधार Card में उसे डाल देना है। उसके बाद जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे। फादर नेम आपको भर देना है। उसके बाद अब नीचे अल्टरनेट कॉन्टैक्ट नंबर आप उसी ही डालें जो कस्टमर साथ में लाया हो, क्योंकि उसमें ओटीपी जाएगा तो ही sim वेरीफाई होगा। उसके नीचे आपको एड्रेस भर देना है, जो कस्टमर का एड्रेस आधार Card में दिया हुआ है उसे आप देख देख के पूरा भर देंगे। दोस्तों आपको सारा डिटेल यहाँ पर आपको सही सही फिल करना है।
नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे सारा डिटेल भरने के बाद। अब यहाँ पर प्रीपेड सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर एक प्लान सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी प्लान कस्टमर का रिचार्ज देना है। कूपन नंबर में one two three four five डाल सकते हैं। उसके बाद sim को स्कैन कर लेंगे। अब नीचे देखिए नो ऑप्शंस आपका नहीं दबाना है, इसमें आपको वो नहीं लेगा, आपको यस बटन आपको दबा देना है। उसके बाद देखिए कस्टमर के पास कौन सा अलग कनेक्शन है, वो sim का नाम यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है जो अदर कनेक्शन कस्टमर के पास है, और संख्या यहाँ पर नंबर ऑफ कनेक्शन यहाँ पर टाइप कर देंगे, जीरो या वन कितना है। ऐड पे क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे। देखिए कस्टमर का डिटेल यहाँ पर आ जाएगा। सबसे नीचे आपको जाना है और टिक मार्क पे टिक लगा देना है, उसमें लिखा हुआ रहेगा डिटेल वेरीफाई बाय कस्टमर। तो यहाँ पर कस्टमर को दिखा लेंगे डिटेल सही है तो टिक मार्क लगा के प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे। ओटीपी जाएगा कस्टमर के Mobile पे, एजेंट के Mobile पे, दोनों Mobile पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल देना है। और आपको जो sim का लास्ट वन डिजिट छोड़ के आपको फाइव डिजिट टाइप कर देना है। तो दोनों में ओटीपी भर देंगे और sim का जो लास्ट फाइव डिजिट है, एक डिजिट आप छोड़ देना है, फाइव डिजिट टाइप करना है। तो सारा डिटेल यहाँ पर आप भर लेंगे। कभी-कभी ओटीपी देर से जाता है तो आप रिसेंड ओटीपी कर सकते हैं।
उसके बाद दो टिक मार्क लगाना है और ओके करना है। वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक कर देंगे, प्रोसीड करेंगे। इस तरह से आप देख सकेंगे पीडीएफ फाइल ओपन होगा। एक बार बैक बटन को दबा देना है तो इस तरह से पीडीएफ फाइल अपलोड होने लगेगा। कैश पे क्लिक करेंगे और डन पे क्लिक करेंगे। इस तरह से कस्टमर का नया sim एक्टिवेशन प्रक्रिया पूरा हो जाएगा। दोस्तों आप इसी तरह से नया sim को एक्टिवेट कर पाएंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक करें। ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you. Bell icon जरूर दबा लें ताकि आपको नए नए अपडेट मिलते रहेगा। एमएनपी नहीं करना जानते हैं तो उसका वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वीडियो का आप देख लेंगे।